नमस्कार बहुत स्वागत है आपका कुछ ऐसे सुपसंकेत होते हैं जिसके माध्यन से आप ये जान सकते हैं कि मालक्षमी प्रसन्न है अब बरकत होगी अब जो भी मुश्किले थी वो समाप्त होगी और खुसिया एक बार फिर से आ चुकी है वैसे तो मालक्षमी हमेशा ही अपने भकतों पर किरपा बरसाती है जहां सुकून हो सांती हो जहां लोग परसन्नता से रहते हैं जहां किसी भी परिस्तिती में रहकर भी खुस रहते हैं और खुसिया भी खेरते हैं सब को खुस रखने की चाहत रखते हैं हमेशा चेहरे पे मुस्कुराट होती है, लोग सापसफाई से रहते हैं, बेवस्थित रहते हैं, ऐसे जगह मालक्ष में हमेशा ही रहती है लेकिन वो सुप संकेत कौन से हैं जिन से ये जान सकते हैं कि इस जीवन के कस्ट भरे पलों को अब सुकून की छाओ देगा एक उम्मीद की किरन देगा, जो जीवन में खुसियां ही खुसियां घोलेगा और दुख तकलीफ कर नामो निसान नहीं होगा सुप संकेत, हमेशा ही, बस ये समझ लें कि पॉजिटिविटी से आपको भरेगा पहला संकेत तो ये है कि चेहरे पर मुस्कुराहट खुद बखुद आ जाना ये बताता है कि अब सुख आने वाला है बेबजह मुस्कुराने लगें तो ये बताता है कि अब तकलीफ जाने वाली है एक ऐसा जीव जो लगातार आपके घर में आने लगे तो समझ लें कि अब भागे बदलने वाला आखिर वो कौन से हैं तो चलिए समझते हैं सुरवात से वैसे तो नारियल को हम समाजिक परंपरा में बहुत सुमानते हैं और आप उड़ते ही अगर आपको नारियल दिख जाए तो ये समझ लें कि आज के दिन जिस भी दिन दिख जाए कोई बढ़िया खबर मिलेगी कोई धन के मामलों में आपको सफलता मिलेगी अब यात्रा के समय अगर आपको बंदर दिख जाए आपके दाहिनी तरब या कुत्ता दिख जाए सांप दिख जाए दाहिने साइड इसका मतलब है आप जिस काम के लिए जा रहे हैं वहाँ धनलाब होगा अगर रात में आप सोते हैं और सपने में आप सफेद या फिर सुनहरे रंग का सांप अकसर देखते हैं तो ये भी भागी के दरबाजे खुलने का संकेत है यानि निकट भविस में आप बहुत जल्दी सफल होंगे आपके जीवन में कुछ बड़ा अच्छा होने वाला है अगर आप सपने में देखते हैं हरे भरे प्राकिरतिंग नजा रे तो ये सबसे ज़्यादा सुप सकुन माना गया है क्योंकि अगर हर्याली के साथ पानी भी हो तो इसका मतलब है कि अब जल्द ही आपके जीवन में धन आएगा बहते वे पानी की तरह बहते वे सुबह सुबह उठते ही अगर दूद दही आप देखते हैं या घर से अपने बाहर निकला देखा दूद वाला जा रहा है इसका मतलब क्या हो यह अच्छी किसमत का संकेत है और लगातार कुछ दिनों तक अगर आप दूद दही देखने लगे तो इसका मतलब है अब आपका समय अच्छा चलने वाला है तो समय का फायदा आपको उठ को लेकिन आप उठ रहे हैं मोर्डिंग वाग के लिए आप देखते हैं रास्ते में इनकार इसका मतलब भी होता है कि अब मालक्षी में कहीं न कहीं से आपको को की आपको नीनधी खुलता है कोई शुमंगल पर्तिक चिन से जैसे लोग संख बजा रहे हैं, मंदर में घंटी बज रहे हैं, आर्ती हो रहे हैं, पुझा पाठ हो रहे हैं, ये भी भागे के प्रबल होने के संकेत है, क्योंकि बहुत भागे वालों को ही ऐसी धोनी सुनाई देती है, आप किसी बहुत जरूरी काम से जा रहे हैं, ओफिस क वैसे बहुत सारे लोग कहते हैं चमगादर घर में बसेरा बना ले तो धनाने के संकेत है वैसे ये एक असूब असंकेत है इसलिए आपके घर में तो तुरंध रटाईए नहीं तो बर्कत चली जाएगी जिन्दगी में हर किसी का कोई न कोई लकी डे होता है कहीं भी से भी आपको धन उस दिन मिली जाएगा और उस दिन का फाइदा आपको उठाना चाहिए क्योंकि उस दिन जितना आप हार्ड वर्क करेंगे उतना ही ज़्यादा धनाएगा प्रयास करते रहें अगर आपके उपर पक्छी बीट कर देता है तो यकिनान आप गुस्सा करते हैं पर ये बहुत सुपसंकेत है इसका मतलब है अब जल्द ही आपका भाग का ताला खुलने वाला है मकड़े के जाले घर में होना बढ़िया नहीं होता लेकिन मकड़े के जाले में आपका नाम का पहला अक्छर दिखाई दे जाए तो एक अच्छा संकेत माना जाता है यानि उस दिन आपके लिए बहुत जिवन में अच्छा ही अच्छा होने वाला है पूरी दुनिया जानती है कि तूटता वाता राज जीवन में खुजियां लेकर आता है अगर आपको भी कभी तूटता वातारा मिल जाये तो अपनी विस जरूर बोल दें एक से सवा महिने के अंदर विस पूरा हो जाता है तो सोच समझ के मांगिएगा कभी कभी हर बढ़ाहट में हम उल्टे कपड़े पहन लेते हैं और जब फिर सिधा करते हैं कोई टोक देता है कि भाई उल्टे पहने हो इसका मतलब है कि सुक समरिद्धी अब बढ़ेगा अब जीवन में सिर्फ खुजियां ही आएंगी अब कभी कभी क्या होता है आप कहीं जा रहे हैं आपको रास्ते में अच्छे चीची मिलने लगती है जैसे कि चार पत्तियों वाला गहास गोड़े की नाल सिक्का पड़ावा मिल जाए संभाल कर उठा ले ये भागे का इसारा मिल रहा है आपको अगर आपके घर में रोज-रुज कुत्ते आ रहे हैं आकर कहीं बच्चे दे देते हैं च्छत डूनते हैं रहने के लिए कोई कुतिया है काभिन है उसको बच्चा होने वाला है तो इसका मतलब भी अच्छा होता है इसका मतलब है कि निकट भविस्य में आपको बड़ा धनलाब होगा आपके घर में फूलों के पौदे होंगे, गमले होंगे, क्यारियां होंगी तो बारिस में मेधक का टर्टराना, बीटल का रहना, टिड्डों का सोर करना अच्छा संकेत माना जाता है अगर ऐसा आपको दिख जाए, मिल जाए, तो उस समय का आनन्द जरूर उठाईए क्योंकि अब जल्द ही भागे का सितारा चमकेगा अक्सर आपने देखा होगा कि बारिस भी हो रही है, दूपी उग गया है ये भी समझ लें, अगर आपको ऐसा दिख जाए, तो निकट भविस्य में धन आने के संकेत हैं ये जल्द ही आपको कोई बड़ी खुस खबरी मिलेगी कई बार देखिएगा कि जो पुरू सेंदाइने हाथ में खुझली होती है, जो महिला हैं बाएं हाथ में खुझली होती है ये भी धन आने के संकेत माने जाते हैं कच्छुआ को लोग भागय का प्रतीक मानते हैं और इसलिए अगर आपको कच्छुआ कहीं भी किसी भी रूप में दिख जाए यानि कि ओरिजिनल हो, संगमरमर का हो, कुझल का हो अच्छी खबर जरूर लाता है कच्छुआ डॉल्फिन अगर इन डॉल्फिन का जोड़ा आपको कहीं से भी वैसे आप स्टेचू लगा सकते हैं, कैलेंडर लगा सकते हैं क्योंकि डॉल्फिन के जोड़े के जो पिक है उसके पीछे अगर आप मननत लिख के रख दें तो मननत बहुत जल्द पूरी होती, चाहे कैसी भी मननत हो सुवर वैसे तो सुवर को भागे लाने का प्रतीक वाना जाता है और इजनल में भले ही सुवर को चीची करें लेकिन ये पिगी बेंग का राज ही बहुत अलग है क्योंकि ये सिर्फ धन को बढ़ाता है, बचाता है और बचाते जाता है, मोती वैसे तो आप हुसन के रूप में उपयोग होता है लेकिन अच्छे भागे का प्रतीक है मिल जाए तो छोड़िएगा मत अपने घर में मोती जरूर रखें इसको कहते हैं जिंगूर जिंगूर का सोर अगर सुनाई दे आपके बगीचे में या आपके घर में घर में आ जाए तो इसका मतलब है अब आपको पीछे मुड़ने की आवा सकता नहीं क्योंकि अब सिर्फ खुसी आएंगी सिर्फ धन आएगा मालक्षमी अपने साथ जिंगूर को लेकर ही आती है उनको पहले बेशती है जाओ सोर करो और जीवन में खुसियां का आनंद को घोलो तो ये संकेत किसमत को बदलने का है अगर छोटा बच्चा आपको हस्ते पे मिल जाए आप कहीं जा रहे हैं या सुबस वो उटते हैं उनकी हसी से ही ये भी खुबसूरत संकेत है भागे बदलने का आप सोकर उटते हैं बहुत अच्छा फील करते हैं एकदम से अंदर से लगता है कुछ खुसी महसूस हो रही है ये खुसियां किस चीज की है ये मालक्ष्मी के आगमन की खुसियां है तो इसको इंज्वाई कीजिए समय का फायदा उठाना होगा बैठे रहेंगे तो भागे हाथों से फिसल जाएगा बिल्ली अगर आपके घर में आके बच्चे दे दे और बिल्ली का जेल मिल जाए तो बड़े किसमत वाले हैं आप क्योंकि ये धन का पिटा रहा है समाल कर रखिएगा सिंदूर में लपेट कर बार बार घर के दरवाजे पर गाय आने लगे बिना खाय मत जाने दीजिए अगर घर अधर के दर डर्वाजे पर लगातार आ रही है तो इसका मतलब है मालक्श मेहीं आप्से प्रसंद है इसका मतलब है फूब पैसा आएगा लेकिन पतला गुपला है जैसे आप रहते हैं बिल्कुल वैसे मैनेज हो जाएगा लेकिन फीला फन्हों हो थोड़ा सा ध्यान डखना होगा वैसे तो धनिया का पेर पूड़े साल ही आप अपने एक गंबले को रखिए प्लास्टिक का ग सब्सक्राइबन में सकात्मक चीजों को बढ़ाता है हम आपसे भी दाले